Rajasthan में vidhansabha chunav की बिसात बिछ चुकी है। पार्टी ने अपने अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिए हैं। पिछली कड़ी में हमने बात की थी परबतसर vidhansabha सीट की, वहीं आज हम बात करेंगे mandawa vidhansabha सीट की। नमस्कार, the Nagari news के खास कार्यक्रम चुनावी नगरी में आपका स्वागत है। मैं सिद्धिका मनोहर सोनी आपके साथ। mandawa vidhansabha सीट jhunjhunu जिले की मजबूत सीट मानी जाती है। हवेलियों के लिए बॉलीवुड की पहली पसंद बन चुकी mandawa का चुनावी इतिहास बेहद दिलचस्प रहा है। mandawa vidhansabha सीट Congress का गढ़ मानी जाती है। यहां से 9 बार Congress ने जीत हासिल की है, जबकि भाजपा यहां सिर्फ एक बार ही अपना खाता खोल सकी है। 2023 के vidhansabha chunav में Congress की ओर से यहां की मौजूदा विधायक ritachoudhary फिर से मैदान में नजर आएगी, तो वहीं bjp की ओर से पार्टी ने मैदान में narendrakumar पर अपना दाव खेला है। narendrakumar 5वीं बार mandawa से vidhansabha का chunav लड़ेंगे। 3 बार वो निर्दलीय chunav लड़ चुके हैं, जिसमें से एक बार जीते और एक बार उन्होंने bjp के टिकट पर vidhansabha का chunav लड़ा और जीत हासिल की थी। अब बात करते हैं mandawa के जातिगत समीकरण के बारे में। mandawa में कुल 2,65,798 मतदाता है। mandawa vidhansabha सीट पर शुरू से ही जाट समुदाय का दबदबा रहा है, तो वही इस सीट पर मुस्लिम मतदाताओं की संख्या भी अच्छी खासी है। जाट वोटर्स की संख्या करीब 50,000 है, मुस्लिम वोटर्स की संख्या करीब 40,000 के आसपास है। इसके अलावा एससी और कुमावत समाज भी अपना सियासी रुतबा यहाँ रखता है। बता दें, इस सीट पर सबसे बड़ा मुद्दा पानी को लेकर है, जो गरमाया हुआ है। The Nagari news के खास प्रोग्राम चुनावी नगरी में अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली कड़ी में बात करेंगे अगले vidhansabha क्षेत्र की। तब तक के लिए नमस्कार।